जब हम मुसलमान से पूछते हैं, और मैं आपसे ही पूछना चाहता हूं कि आप इस सारे कायनात में सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे करते हैं? मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि सारे कायनात में आप सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे करते हैं? किससे करते? अल्लाह से। माशाअल्लाह। आसान सवाल, जवाब भी आसान। अगर आप कोई भी मुसलमान से पूछेंगे इस सारे कायनात में आप सबसे ज्यादा मोहब्बत किससे करेंगे, तो जवाब है अल्लाह सुब्हानहू व तआला। यकसा जवाब। मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि अगर आप एक सुबह को अपने घर से निकलते हैं अपने काम पे, और आपका पड़ोसी आपकी वालदा से बुरी बात करता है, आपकी वालदा को गालियां देता है, आप जब शाम को वापस आएंगे और आपको पता लगता है कि आपका पड़ोसी आपकी वालदा को बहुत गालियां दी बिना वजह, आपको जब पता चलेगा कि आपका पड़ोसी आपकी वालदा को गाली दिया, आप क्या करेंगे? क्या करेंगे आप? अगर कोई बिना वजह आपकी वालदा को गाली देता, आप क्या करेंगे? लोग कह रहे हैं मारेंगे, कोई कहता मैं तंगड़ी तोड़ूंगा, कोई कहेगा मैं जान ले लूंगा। अगर बिना वजह कोई इंसान आपकी वालदा को गालियां देता है तो क्या करेंगे? कोई कहता मैं मारूंगा उसे, कोई कहता तंगड़ी तोड़ूंगा। क्यों? क्योंकि हम अपनी वालदा से मोहब्बत करते हैं। करते हैं क्या नहीं? हाँ क्या नहीं? माशाअल्लाह, बेशक हम अपनी वालदा से मोहब्बत करते, बेशक। और ये बात सही है, अगर कोई मेरी वालदा को गालियां देता है बिना वजह, हम देखेंगे कि उस शख्स को हम सबक सिखाएंगे। अगर हम खुद बदला नहीं ले सकते, हम दूसरे को लेके आएंगे भाड़े पे, लेकिन उसको सबक सिखाएंगे। सिखाएंगे क्या नहीं? हाँ क्या नहीं? बेशक। क्यों? क्योंकि हम अपनी वालदा से मोहब्बत करते हैं। कोई भी इंसान अगर उसकी वालदा को कोई गाली देता है तो वो उस इंसान को सबक सिखाएगा। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह मरियम में, सूरा नंबर 19 वर्स नंबर 88 टू 92, अल्लाह ताला फरमाते वक़ालु इत्तख़ज़ुर रहमान वलदा, वो लोग कह रहे हैं नसारा लोग, कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने बेटा जना। वकाल रहमान वलदा, लकद जी तुम शैयन इद्दा। ये सबसे बुरी गाली अल्लाह सुबहाना व ताला को दी किसी ने। अगर कोई कहता है कि अल्लाह सुबहाना व ताला ने बेटा जना, अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते कुरान मजीद में कि वो सबसे बड़ी गाली है अल्लाह के लिए। वकाल रहमान वलदा, लकद जी तुम शैयन इद्दा, तकादु समावात यतफत्तरना मिन्हु। और अगर आसमान के पास जज्बा होता तो आसमान फट उठता। वतन शकुल अर्जू, और ये ज़मीन फट उठती। वतखिरुल जिबाल हद्दा, और ये पहाड़ गिर पड़ता। अल्लाह सुबहाना ताला फरमाते हैं, अगर कोई अल्लाह सुबहाना व ताला को गाली देता है और कहता है कि अल्लाह ने बेटा जना, अगर आसमान के पास जरा भी जज्बात होते तो आसमान खुल उठता, ये ज़मीन फट उठती और ये पहाड़ गिर पड़ता। लेकिन हम मुसलमानों को कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है। हम कहते हैं कि हम अल्लाह सुबहाना ताला से सबसे ज़्यादा मोहब्बत करते हैं, अपनी वालदा से ज़्यादा, अपने वालिद से ज़्यादा, अपनी बीवियों से ज़्यादा कहते हैं, लेकिन हकीकत में इस पे अमल करते क्या? हम कहते हैं कि हम अल्लाह सुबहाना व ताला को सबसे ज़्यादा चाहते हैं, अपनी वालदा से ज़्यादा, अपने वालिद से ज़्यादा, अपने बेटों से ज़्यादा, अपनी बीवियों से ज़्यादा हम कहते हैं, लेकिन क्या इस पे अमल करते हैं? अगर कोई आपकी वालदा को गाली देता है तो आपको उसको मारने का है, आपको उसकी टंगरी तोड़ने का है। यहाँ रोज हमारे गैर मुसलमान भाई, हमारे ईसाई भाई, हमारे हिंदू भाई कह रहे हैं कि खुदा ने बेटा जना और हम मुँह भी नहीं खोल सकते। मैं नहीं कहता हूँ कि उनसे झगड़ा करो, मैं ये नहीं कहता हूँ उनकी तंगड़ी तोड़ो, मैं ये नहीं कहता हूँ कि उनसे मारपीट करो, मैं सिर्फ़ ये कहता हूँ अगर हमारे गैर मुसलमान भाई कह रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना, कम से कम आप मुसलमानों अपना मुँह तो खोलो, इतना तो कहो कि ये कहना गलत है। मैं नहीं कह रहा हूँ कि उनसे झगड़ा करो, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि उनसे मारपीट करो, कम से कम अपना मुँह तो खोलो, इतना तो कहो कि आप अल्लाह सुबहाना व तआला को गाली क्यों दे रहे हैं। हम उनसे दावत करने की बात दूर रही, हम उनके साथ बन जाते हैं। मिसाल के तौर पे अभी दो महीने बाद एक त्यौहार आएगा Christmas, और Christmas में कई मुसलमान ईसाई से कहते हैं मेरी Christmas. जब आप मैरी Christmas कह रहे हैं, आप नौज़ बिल्लाह शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह सुबहाना व तआला ने 25 दिसंबर को बेटा जना।
क्योंकि ईसाई एक Christmas बनाते हैं 25 दिसंबर और कहते हैं कि अल्लाह सुबहाना व तआला ने नऊज़ बिल्लाह एक बेटा जना ईसा अलैहिस्सलाम 25 दिसंबर को। आप उन लोगों से दावत तो नहीं करते, दावत की बात तो दूर रही, आप उनके साथ मिल जाते हैं। आप शहादत दे रहे हैं कि अल्लाह ने बेटा जना। दावत देना बहुत आसान है। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनसे झगड़ा करो, आप उनकी किताबें पढ़िए और उनकी किताबों के जरिए आप उनके साथ दावत करो। हम मुसलमान, दावत हमारा फर्ज है, हम इस फर्ज को भूल चुके हैं। हमारा फर्ज है कि हम इस्लाम का पैगाम गैरों तक पहुंचाए। आज की जो हालात है, गैर मुसलमान जो इस्लाम के खिलाफ बात कर रहे हैं, काफी हद तक उसके जिम्मेदार हम भी हैं, क्योंकि हम अल्लाह सुबहाना व तआला का पैगाम, इस्लाम का पैगाम, कुरान मजीद का पैगाम गैरों तक नहीं पहुंचाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कुरान मजीद में, सूरह बकरा में, सूरा नंबर दो, आयत नंबर एक सौ ग्यारह में, वकालू लयदखुलुल जन्नत इल्ला मन काना हूदन व नसारा। वो लोग कह रहे हैं यहूद और नसारा कि आप मुसलमान, आप जन्नत में कभी भी नहीं जाएंगे, चाहे आप कितने भी अच्छे अमाल करो, चाहे आप नमाज पढ़ो, चाहे रोजा रखो, चाहे ज़कात दो, चाहे आपके माथे पे नमाज के दाग हो, आप लोग कभी भी जन्नत में नहीं जाएंगे जब तक आप यहूद या नसारा ना बने। अल्लाह ताला फरमाते तिलका अमानियुहुम, ये उनकी बकवास है, वेन डिजायर्स। कुल कहो हातु बुरहानकुम, आप अपना बुरहान पेश करो, इन कुंतुम सादिकीन, अगर आप सच्चे हैं। और अगर अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर कोई भी डींगे मारता है, बड़ी बड़ी बातें कहता है, तो उनसे कहो कुल हातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, आप अपना सबूत पेश करो अगर आप सच्चे हो। और ये ईसाई अपना सबूत, अपना बुरहान बाइबल को पेश करते हैं और कहते हैं my Bible says this, my Bible says that, my Bible says this, my Bible says that. मेरी बाइबल ये चीज कहती है, मेरी बाइबल ये चीज कहती है, मेरी बाइबल ये कहती है, मेरी बाइबल वो कहती है। हमें क्या करना चाहिए? क्या बाइबल को पूरी चाट लेना चाहिए? अगर कोई भी अपना बुरहान पेश करता है तो हमें उस बुरहान की तहकीक करना चाहिए।